हे बॉस कैसे हो? हुआ ऐसा कि आ, एक Matrix में एक सीन है जहाँ पे एक चम्मच के बारे में डिस्क्राइब किया गया है और एक बच्चा होता है मतलब जब neo फर्स्ट टाइम oracle से मिलता है तो एक बच्चा होता है वो बच्चा चम्मच को देखता रहता है और चम्मच को बेंड कर देता है। और फिर वो वो बच्चा चम्मच को बेंड करते हुए neo को एक्सप्लेन करता है कि बॉस चम्मच बेंड नहीं हुआ है हुँ? तुम बेंड हुए हो।
Do not try and bend the spoon. That's impossible. Instead, only try to realize the truth.
What truth?
There is no spoon.
Like like, अब इस चीज़ को मैं बार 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 सोचता था और मैं क्रैक नहीं कर पा रहा था कि कि लाइक मीनिंग क्या है इस चीज़ का।
There is no spoon.
Then you'll see that it is not the spoon that bends, it is only yourself.
तो एक बंदा है Movie Explainer करके इसने hindi में Matrix को एक्सप्लेन किया है और उसने कहीं तो भी कोट किया इस इस चम्मच वाले इंसिडेंट को। और फिर मैं सब छोड़ के लाइक डीप थिंकिंग में चले गया क्योंकि हर बार मैं अपने ब्रेन को ब्लॉक कर देता था। इसके कारण मैं एक्सप्लेन ही नहीं कर पाता था खुद को कि उसका मीनिंग क्या है। और मुझे इसको किसी और लाइफ के इंसिडेंट से ज्वाइन करना था ताकि ताकि मैं इसको खुद को समझा पाऊँ। तो because ऐसा मुझे कोई एक एक वीडियो नहीं मिला जिसमें वो किसी और तरीके से एक्सप्लेन करे कि हुआ क्या है एक्चुअली लाइक लाइक क्या बेंड हुआ है, नहीं समझ रहा है। तो इसलिए मैंने सोचा ये वीडियो मैं खुद ही बना दूँ। और इन फ्यूचर अगर मैं अटकता हूँ तो मैं इसी वीडियो को रेफरेंस मारूँ खुद ही के लिए मतलब ताकि मैं मैं खुद उस चीज़ को वापस अंडरस्टैंड कर पाऊँ अगर मैंने मिस कर दिया इन फ्यूचर तो। तो पॉइंट ऐसा है कि Matrix के दुनिया में हर चीज़ एक प्रोग्रामिंग है मतलब हर एक चीज़, तुम जाते हो तुम भी एक अवतार बन के जाते हो, पर टेम्प्रेरी मान के चलते हैं कि तुम एक ऑब्जेक्ट हो क्योंकि तुम्हारा ब्रेन अभी तक उस कैपेसिटी में नहीं आया है कि ये मानो कि तुम भी एक प्रोग्राम हो। आ, तुम सिर्फ ये मान के चलते हो कि लाइक बाकी के सारी चीज़ें एक प्रोग्राम्स है करके। आ, जिस कंप्यूटर में रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो एक प्रोग्राम है, ये माइक एक प्रोग्राम है, जो कैमरा में रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो कैमरा तक एक प्रोग्राम है। उसी तरह से वो जो चम्मच उठाया है, मैं पेन, मैंने पेन उठाई है, लेकिन लाइक वो जो चम्मच उठाया था वो चम्मच भी एक प्रोग्राम है।
अब तुम्हारा ब्रेन हम्म, मतलब जो भी प्रोसेसिंग प्रोसेसर जहाँ पे भी तुम्हारा सेव्ड होगा, जब भी ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है हम्म, ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो गया कि कंटिन्यूस एग्जीक्यूट हो रहा है, क्योंकि ये मूव हो रहा है तो ये कंटिन्यूस एग्जीक्यूट हो रहा है, और ये एग्जीक्यूट हो रहा है इस वजह से तुमको ऐसा परसेप्शन हो रहा है कि हो ओ बॉस ये पेन तुम्हारे सामने है और ये पेन स्ट्रेट है, ये पेन बेंड नहीं हो सकती, ऐसा तुम्हारे ब्रेन ने एक्सेप्ट कर लिया है। इस वजह से वो हर बार एग्जीक्यूट कर, मतलब वो प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा है, तुमको दिख रहा है पेन है, वो प्रोग्राम वापस एग्जीक्यूट हो रहा है, वापस तुमको दिख रहा है कि वो पेन है। अब बिकॉज ये प्रोग्राम तो एग्जीक्यूट होते ही रहेगा और तुम्हारा ब्रेन हर बार एनालाइज होते ही रहेगा कि हाँ भाई ये पेन है, पेन है, पेन है करके। तो अभी तुम्हें इस पेन की स्टोरी ही चेंज कर देनी है, हम्म, इस पेन की या फिर इस चम्मच की स्टोरी ही चेंज कर देनी है। भले ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा है कि एक स्ट्रेट पेन है या एक स्ट्रेट चम्मच है, तुम्हारे ब्रेन को, क्योंकि हाँ, तुम बदल रहे हो, हम्म, वो पेन नहीं बदल रहा, वो पेन तो एक एक सिंपल प्रोग्राम है। तो तुम्हें करना क्या है, तुम्हें बदलना बंद करना है, हम्म, तुम्हें रेसिस्टेंस फॉर्म करनी है, और फिर चाहिए तो तुम उस प्रोग्राम को चेंज कर सकते हो, हम्म, या फिर दूसरी चीज़, या तो तुम उस प्रोग्राम को चेंज करो, या दूसरी चीज़ यह है कि तुम बदलना बंद कर दो, क्योंकि हर बार ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा है तो तुम बदल रहे हो। अब इसको अगर अपन लाइफ के के टाइमलाइन के थ्रू अगर देखें तो हम लोग ऐसे बोल सकते हैं कि अपने लाइफ में बहुत सारी चीज़ें होने वाली हैं। हम्म, तुम कभी ग्रेजुएट होगे, तुम कभी पास होंगे, तुम कभी फेल होंगे, कभी लाइक तुम्हारे लाइफ में कोई कोई मरेगा, हम्म, जो जो तुम्हें बहुत प्यारा होगा, तो वो सारी चीज़ें होने ही वाली है। लाइक वो सारी प्रोग्राम्स हैं जो होने वाली है, वो एग्जीक्यूट होगी, लेकिन तुम उस चीज़ को कैसे एक्सेप्ट करते हो ये तुम्हारा ब्रेन है, और फिर तुम्हारा ब्रेन उस दुख को बड़ा या छोटा करता है, या तुम्हारा ब्रेन बोलता है ओ फक यार वो मर गया है तो लाइक मेरे को दुख होना चाहिए, उसने जोक मारा है तो मुझे हंसना चाहिए, उसने जोक मारा है मुझे बुरा लगा ओ मुझे ऑफेंड होना चाहिए। और जब अपन ऐसा अपने ब्रेन को इतना स्ट्रांग बनाते हैं कि लाइक उस इवेंट से या उस प्रोग्राम से तुमको इफेक्ट नहीं होता है, तो तुम उसको अलग कर सकते हो, या फिर तुम उस इवेंट को ही चेंज कर सकते हो। मतलब या तो उस चीज़ को तुम एक्सेप्ट कर लोगे कि हाँ भाई वो प्रोग्राम एग्जीक्यूट हुआ है, या अगर पॉसिबल हो, मतलब तुम में अगर कैपेसिटी है तो तुम उस इवेंट को ही चेंज कर दोगे। मतलब जो बंदा आज मरने वाला था, मतलब कभी ना कभी तो बंदा मरेगा ही, लेकिन तुम उसको इतनी अच्छी न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर दोगे, अच्छा एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर दोगे, अच्छा मेंटल सपोर्ट प्रोवाइड कर दोगे, ताकि वो बंदा उस दिन मरे ही ना, हाँ वो और 10-20 साल बाद मरे, या फिर लाइक कुछ और हो, या तब तक तुम एक्सेप्ट कर लो कि हाँ भाई वो बंदा मरने वाला है, या फिर एक अच्छा या बुरा इवेंट तुम्हारे लाइफ में होने वाला है। तो लाइक उसी तरह से वो चम्मच या फिर वो पेन बेंड नहीं होता है, तुम्हारा माइंड बेंड हो जाता है और हर एक इवेंट से तुम्हें इम्पैक्ट पड़ता है। और उस इम्पैक्ट को अगर रोक पाओ तो तुम्हारा ब्रेन स्ट्रांग हो जाएगा, और अगर उस इम्पैक्ट को नहीं रोक पाओगे तो जो जो लाइफ में प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा है वो तुम पर तुम पे इम्पैक्ट करते रहेगा, करते रहेगा, करते रहेगा। पॉजिटिव इवेंट हुआ तो पॉजिटिव इम्पैक्ट और नेगेटिव इवेंट हुआ तो नेगेटिव इम्पैक्ट। ये था Matrix का चम्मच वाला सीन वाला एक्सप्लेनेशन मेरे लिए। मैं माइक ड्रॉप करता हूँ, ये स्टैंड में है इसलिए माइक ड्रॉप नहीं हो पा रहा है, लेकिन लाइक मैं अपना माइक ड्रॉप करता हूँ। चलो बाय बाय।